Hello friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Re-use content के ऊपर। दोस्तों, Re-use content एक बहुत बड़ा टॉपिक है और इसके ऊपर आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि Re-use content आखिर होता क्या है, Re-use content किस कैटेगरी में आता है, Re-use content आगे जाके मोनेटाइज होगा कि नहीं होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन हम देंगे। तो फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स, जब से यूट्यूब पर शॉर्ट्स आया है तब से Re-use content की तादाद जो है वो बढ़ती जा रही है। और जब Re-use content पर कोई क्रिएटर वीडियोस बनाने लग जाता है ना, तो फिर आगे चलकर जब उसको सबसे बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है वो क्या होता है, चैनल मोनेटाइज होने का। क्योंकि चैनल मोनेटाइज ही नहीं होता और सारी मेहनत जो है उनकी फेल हो जाती है, उनको कोई प्रॉफिट ही नहीं मिल पाता और जितना भी उन्होंने किया कराया होता है सब उनका बेकार हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम आपको बताते हैं कि Re-use content क्या होता है। सबसे पहले तो इसी की बात करते हैं। तो दोस्तों, Re-use content यानी कि आपने किसी की भी वीडियो कहीं से भी ली और उसको डायरेक्ट यूट्यूब पर डाल दी। पहली बात तो यही हो गई, ये है Re-use content. किसी का कंटेंट आपने दोबारा यूज़ कर लिया तो Re-use content है, ठीक है। सेकंड बात, अगर आपने किसी की वीडियो यूट्यूब से उठाई, उसमें थोड़ी सी एडिट कर दी और उसको यूट्यूब पर डाल दी, ये भी Re-use content है, ठीक है। अब तीसरा, आपने किसी की वीडियो यूट्यूब से उठाई या उसको रिकॉर्ड कर ली, उसके ऊपर आपने अपनी आवाज़ दे दी, थोड़े बहुत एडिट कर दिए, उसको यूट्यूब पर डाल दी, तो ये भी Re-use content है। सिंपल सी चीज़ है, किसी भी दूसरे बंदे की वीडियो आपने यूट्यूब से ली या कंटेंट दूसरे का किसी से भी आपने लिया और उसको थोड़े बहुत चेंजेस या ज़्यादा चेंजेस करके आपने यूट्यूब पर डाल दी, वो Re-use content की कैटेगरी में आता है। अब समझने वाली बात यह है कि जब बात मोनेटाइज की आती है, जब चैनल आप बाद में मोनेटाइज करने के लिए जब आप अप्लाई करेंगे तो किस कैटेगरी या किस तरह के जो चैनल्स हैं वो मोनेटाइज नहीं होंगे और किस तरह के चैनल मोनेटाइज होंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर है ना थोड़ा एक दुविधा सी रहती है। यूट्यूब कई बार ऐसे चैनल्स भी मोनेटाइज कर देता है जो कि प्रॉपर Re-use content के अंदर आते हैं, यानी कि उन्होंने सिंपली कहीं से भी वीडियो रिकॉर्ड कर रखी होती है, यूट्यूब पर डायरेक्ट डाल देते हैं, कुछ चेंजेस करे होते हैं, स्क्रीन को पलट कर और आपने देखा होगा वीडियोस, वीडियोस को अपलोड कर देते हैं, वो भी मोनेटाइज हो जाते हैं। लेकिन कई बार ऐसी चीज़ें भी देखने को आती हैं कि आपने कहीं से वीडियो ली, उसके अंदर आपने बहुत सारे चेंजेस करे हैं, अपने चेंजेस भी उसके अंदर डाले हैं, अपनी क्रिएटिविटी भी उसके अंदर डाली है, अपने वॉइस ओवर भी कर दिया, उसके बाद भी वो Re-use content में आ जाता है और मोनेटाइज नहीं होता। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें एक चीज़ समझनी है कि आप किसी का कंटेंट यूज़ मत कीजिए। यूज़ करना है आप उसको देख लीजिए दूसरे का कंटेंट, ठीक है, किस तरह की वो वीडियो बनाया है, आप वैसी ही वीडियो खुद बनाइए, खुद अपने आप से प्रेजेंट कीजिए और उसको पब्लिश कीजिए। अब अगर आपने दूसरे का वीडियो देखकर खुद वीडियो बनाकर डालिए, ये Re-use content नहीं है, ये प्रॉपरली आपका ही कंटेंट है, ठीक है। अब एक बात और हम समझ लेते हैं कि जब हम किसी दूसरे की वीडियो हमने ली, ठीक है, अब उसके अंदर हमने बहुत सारे चेंजेस करे और उसके अंदर हमने वॉइस ओवर कर दिया, ये मानने को तो फ्रेंड ये Re-use content नहीं होना चाहिए, लेकिन जब हम किसी दूसरे की जब वीडियो उठा लेंगे ना, चाहे कहीं से भी, तो वो Re-use content की ही उसमें आएगा कैटेगरी के अंदर, और ये प्रॉपर यूट्यूब के ऊपर ही डिपेंड करता है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी जिसके अंदर गाने वाने यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। कुछ चैनल्स या कुछ वीडियोस में अगर आप थोड़ा बहुत गाना यूज़ कर लेते हैं ना, उसके ऊपर भी कॉपीराइट क्लेम आ जाता है, और कुछ वीडियोस के ऊपर आप 10-15 सेकंड्स का गाना डाल देंगे ना तो उसके ऊपर भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आता। लेकिन कई चैनल ऐसे हैं या वीडियोज़ ऐसी हैं, आप 10 सेकंड का भी या 10 सेकंड नहीं, आप 2 सेकंड का भी गाना डाल दीजिए, कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। तो ये कुछ चीज़ों में ना यूट्यूब जो है थोड़ा आप पार्शियल समझ लीजिए, या कुछ चीज़ों में वो ठीक से काम नहीं करता, मैं तो यही समझता हूँ। क्योंकि Re-use content अगर आप मान रहे हैं तो आप सिंपली एक चीज़ ये मानिए कि किसी दूसरे का कंटेंट उठाकर अगर आप अपलोड करेंगे, चाहे वो कैसे भी तोड़ मरोड़ के एडिट वेडिट करके, अगर दूसरे का कंटेंट है तो Re-use content ही बोल दो उसको, है ना। लेकिन कई चीज़ों में क्या है, अब दूसरा कंटेंट तो है लेकिन उसके अंदर चेंजेस वगैरह करके वॉइस ओवर करके कर दिया, तो 90% केसेस में तो ये चैनल मोनेटाइज हो जाते हैं 90% के। लेकिन 10% जो भी हैं, जब उनका चैनल मोनेटाइज नहीं होता तो दुख तो होता ही है फ्रेंड, ठीक है। तो Re-use content समझने वाली बात यही है कि आपको कोशिश करनी है, अगर आपने कहीं से भी कंटेंट मान लीजिए रिकॉर्ड किया है, आप उसको अपना वॉइस ओवर दीजिए, आप चेंजेस कर दीजिए उसके अंदर, जितने पॉसिबल हैं आप चेंजेस करने की कोशिश कीजिए, उसको नया कंटेंट बनाने की कोशिश कीजिए, वो पुराना होते हुए भी नया दिखना चाहिए। आप अपनी क्रिएटिविटी उसके अंदर डालिए, क्योंकि जब आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी क्रिएटिविटी आप दिखाएंगे तो यूट्यूब को लगेगा कि हाँ बंदे ने भी इसके ऊपर मेहनत की है और इसके अंदर अपनी क्रिएटिविटी दिखाई है। तो इस तरह के जो चैनल्स हैं वो मोनेटाइज हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी एक वीडियो Re-use content को लेकर, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे कन्फ्यूजन रहते हैं कि Re-use content वाली वीडियोस मोनेटाइज होगी कि नहीं होगी। तो फ्रेंड मैंने यहाँ पर आपको समझाया है कि ये प्रॉपरली यूट्यूब के ऊपर ही डिपेंड करता है, वो आपका चैनल मोनेटाइज कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता। अगर नहीं कर रहा तो आप उधर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद भी वो यूट्यूब के ऊपर ही निर्भर रहेगा कि आपका चैनल मोनेटाइज होगा कि नहीं होगा। तो इससे बचने का सिर्फ एक यही तरीका है, सबसे पहले तो आप किसी और का कंटेंट यूज़ मत कीजिए। अगर आप कर रहे हैं तो मैक्सिमम मैक्सिमम उसके अंदर चेंजेस करने की कोशिश कीजिए, उसको नए सिरे से दोबारा यूट्यूब पर डाल दीजिए। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो Re-use content को लेकर। तो कैसी लगी आपको वीडियो प्लीज़ कमेंट करके बताना, अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना, अपने दोस्तों फैमिली के साथ इसे शेयर करना। आपके कोई सवाल हो तो आप हमसे पूछ भी सकते हैं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना इस तरह की यूट्यूब से जुड़ी हुई लेटेस्ट और अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए। तो अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।